चलिए तो फिर से आपका एक बार स्वागत है अपने इस परिवार sainik School Guru में। जो बच्चे ऑनलाइन अगर बैच में जुड़ना चाहते हो, अगर आप सैनिक स्कूल प्रवेश परीक्षा ऑनलाइन कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमें एंट्री लिखकर WhatsApp करें। WhatsApp नंबर आपके स्क्रीन पे है nine seven nine three two five two triple nine. तो आपको क्या करना है, आपको एंट्री लिखना है और मैसेज करना है, ठीक है। WhatsApp करना है, WhatsApp नंबर है nine seven nine three two five two triple nine, ये WhatsApp नंबर है जिस पे आपको WhatsApp करना है। चलिए तो क्लास स्टार्ट करते हैं। तो आज एक नए चैप्टर के साथ स्टार्ट करेंगे, Average, औसत, ठीक है। तो ये क्लास वन है, यानी ये बेसिक सा क्लास है। इसमें आपको ये बताया जाएगा कि औसत होता क्या है, औसत क्यों निकालते हैं, औसत कैसे निकालते हैं। तो जिन बच्चों को समझ में नहीं आता है कि औसत क्या होता है, बहुत सारे बच्चे हैं जिनको समझ में आता होगा, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको समझ में नहीं आता है कि औसत होता क्या है, तो उनके लिए ये क्लास है। बेसिक से हम लोग स्टार्ट करेंगे और सारे क्लास को देखा करो, ठीक है। Class one, class two, class three ऐसे क्लास चलती है, तो सारे पार्ट्स को आप देखा करें। आपको मैं हंड्रेड परसेंट दावा दे सकता हूं कि आपको औसत समझ में आएगा। धीरे धीरे आप सारे क्वेश्चंस को रफ कॉपी पे लिखा करो, उसको सॉल्व किया करो, आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आने लगेगा। और आप किसी भी कंपटीशन के एग्जाम में बैठ जाओ, सैनिक स्कूल हो या नवोदय विद्यालय हो या RashtriyaMilitarySchool हो, उसमें आप हंड्रेड परसेंट आप मैथ को क्लियर कर पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले औसत समझते हैं कि भैया औसत होता क्या है। तो ये औसत होता क्या है, ठीक है, पहले इसको समझेंगे कि ये औसत क्या होता है, ठीक है, औसत कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। तो देखो, एक क्रिकेटर है, एक खिलाड़ी है जो मैच खेलता है, ठीक है, आप भी खेलते होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखो, ये जो क्रिकेटर है, ये जो बल्लेबाज है, इसने तीन मैच खेले। कितने मैच खेले? तीन मैच खेले। तीन अलग अलग इसने मैच खेला और तीनों में अलग अलग इसने रन बनाए। तो पहले मैच का मैं रन आपको लिख देता हूं कि पहले मैच में इसने 50 रन बनाए। कितने रन बनाए? 50 रन, यानी पहला मैच खेला और 50 रन बनाया। दूसरे मैच में इसने 10 रन पे आउट हो गया। दूसरे मैच में ये 10 रन पे आउट हो गया, ठीक है। अभी तक इसने टोटल 60 रन बनाए हैं। कितने रन बनाए? 60 रन। और तीसरे मैच में, तीसरे मैच में ये 15 रन पे आउट हो गया। तीसरे मैच में कितने रन पे आउट हो गया? 15 रन पे। तो इसने तीन मैच खेले अलग अलग, और पहले मैच का रन है 50 रन, दूसरे का स्कोर किया 10 और तीसरे में स्कोर किया 15, यानी 50 10 15, टोटल इसने 75 रन बनाए। टोटल कितने रन बनाए? 75 रन। इसने मैच कितने खेले? तीन खेले। तो 75 से 3 को कटाएंगे तो ये आएगा 25, यानी ये इसका औसत रन है। यानी एक मैच का औसत रन लगभग इसका 25 रन होगा। कितना रन होगा? 25 रन। पर मैच इसने लगभग 25 रन बनाए हैं। एक मैच का औसत एक मैच का औसत इसका कितना होगा? 25 रन, ठीक है। तो ये लगभग इसका प्रत्येक मैच का औसत जो होगा वो 25 होगा, जिसको हम लोग बोलते हैं एवरेज। तो इसका एवरेज रन अगर हमको लिखना हो कि इसका भैया एवरेज रन कितना है, तीनों मैच में अगर ये खेला है और तीनों मैच का एवरेज रन निकाला जाए तो एवरेज रन क्या होगा, यानी ऐसा रन कौन सा होगा जो तीनों मैच के हिसाब से मारा हो, यानी वो 25 रन प्रत्येक मैच के हिसाब से मारा है, तो ये आपका औसत हो गया। तो बड़ा सिंपल सा हो गया औसत कि औसत क्या हो गया, औसत ये हो गया कि जो भी संख्याएं दी हो, जो भी नंबर्स दिए हों, आप सबको जोड़ के और जितनी संख्याएं हैं उससे भाग देंगे। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन में तो आपको धीरे धीरे समझ में आने लगेगा कि औसत क्या होता है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये आ गया कि एक खिलाड़ी जो है विभिन्न मैचों में, अलग अलग मैचों में उसने 10 रन, 40 रन, 25 रन, 35 रन और 15 रन बनाए, तो उसने कितने मैच खेले ये देखो। तो सबसे पहले पहले मैच में 10 रन, दूसरे मैच में 40 रन, तीसरे में 25, चौथे में 35 और पांचवें में 15 रन, यानी टोटल उसने पाँच मैच खेले। कितने मैच खेले? पाँच मैच खेले, ठीक है। तो इसका औसत कैसे निकालेंगे? तो सबसे पहले औसत का फॉर्मूला होता है कि राशियों का योग, यानी sum of terms upon number of terms, यानी सभी संख्याओं को जोड़ो और जितनी संख्याएं हैं उससे भाग दे दो। तो इसमें संख्याएं कौन कौन सी है ये देख लो, मैं लिख देता हूँ। तो सबसे पहली संख्या है दस, दूसरी संख्या है चालीस और तीसरी संख्या है पच्चीस, अगली संख्या है पैंतीस और ये लास्ट है पंद्रह, यानी टोटल इतने रन है, ठीक है। एक मैच, दो मैच, तीसरा मैच, चौथा मैच और पांचवा मैच। अगर इसका एवरेज निकालना हो, क्या निकालना हो? एवरेज अगर निकालना हो, औसत निकालना हो, तो सबको जोड़ो और जितने मैच उसने खेले उससे भाग दे दो। संख्याएं कितनी हैं? तो पाँच हैं, तो इसको पाँच से भाग देंगे। तो सबको आप जोड़ेंगे और उसको पाँच से भाग देंगे तो आपका औसत निकल के आ जाएगा, एवरेज रन निकल के आ जाएगा, औसत रन निकल के आ जाएगा कि क्या होगा। तो औसत का फॉर्मूला आपके स्क्रीन पे है कि राशियों का योग, यानी जितनी भी संख्याएं दी हो सबको जोड़ो और फिर राशियों की संख्या से भाग दे दो, यानी उनकी संख्या कितनी है उससे भाग दे दो। और एवरेज इंग्लिश में sum of the terms upon number of the term, यानी जितने भी टर्म्स हैं उसको आपको सम करना है, upon number of the term संख्या कितनी है उससे आपको सिंपल योगफल में भाग देना है, ठीक है। तो इसको सॉल्व करते हैं। तो देखो सबसे पहले जोड़ेंगे, तो देखिए मैं जोड़ रहा हूं, तो ये 40 और 10 50 हो गए, 50 हो गए, ठीक है। और ये 25 और ये 15, 25 और 15 40 हो गया, तो 50 और 40 कितना हो गया 90, और 90 में 35 जोड़ेंगे, 90 में क्या जोड़ेंगे 35, तो 90 में 30 जोड़ेंगे तो 120 होगा, और 120 में और 5 जोड़ दो तो 125 होगा। तो इसका योगफल जो आ गया वो आ गया 125, और संख्याएं कितनी है 5, तो 125 को 5 से कटाओगे तो ये कटेगा 25 बार में, कितने बार में 25 बार में। तो ये एवरेज रन निकल के आ गया 25 रन, यानी औसतन उसने 25 रन मारे होंगे प्रत्येक मैच के हिसाब से। तो ये ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो गया।
अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि आठ चार ग्यारह पाँच तथा सात का औसत क्या होगा, average of eight four eleven five and seven, ठीक है। आठ चार ग्यारह पाँच तथा सात का औसत क्या होगा, तो सबसे पहले एवरेज का फॉर्मूला लगा लेते हैं कि राशियों का योग यानी योगफल बटे में संख्या, यानी उनकी संख्या कितनी है, यानी जितने भी नंबर दिए होंगे सबको हम जोड़ेंगे और फिर उनकी संख्या से भाग दे देंगे तो औसत निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो ये देखो सबसे पहले एवरेज निकालने के लिए क्या करेंगे, सबको जोड़ेंगे। तो देखो सबको जोड़ लो, तो सबसे पहली संख्या दी हुई है आठ, दूसरी संख्या दी हुई है चार, तीसरी संख्या दी हुई है ग्यारह, चौथी संख्या दी हुई है पाँच और सात, ठीक है। बटे में नंबर ऑफ द टर्म्स यानी कितनी संख्याएं हैं, तो संख्याएं कितनी हैं, एक दो तीन चार पाँच, ये टोटल संख्याएं कितनी है पाँच, तो सबको जोड़ेंगे। तो देखो आठ चार बारह, बारह ग्यारह तेईस, तेईस और पाँच, तेईस पाँच अट्ठाईस और अट्ठाईस सात पैंतीस, इसको जोड़ने पर कितना आएगा पैंतीस बटे में पाँच, तो ये कट गया पाँच से सात बार में, तो इसका औसत जो आएगा सात आएगा। Option number C is the right answer. तो अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि सात चार नौ दस तथा पंद्रह का औसत क्या होगा, ठीक है। सात चार नौ दस तथा पंद्रह का औसत क्या होगा, तो औसत का फार्मूला मैंने आपको बताया कि सभी राशियों का योग बटे में राशियों की संख्या, यानी औसत बराबर कैसे निकालेंगे, सबसे पहले योगफल निकालो कि सभी संख्याओं को जोड़ो बटे में उनकी संख्या, कितने संख्याएं हैं, ठीक है, sum of the terms upon number of the terms. तो सबसे पहले सभी संख्याओं को लिखते हैं, सभी संख्याओं को जोड़ेंगे, सभी संख्याओं को क्या करेंगे, जोड़ेंगे। तो इसमें किसका किसका बोला है, सात का बोला है, प्लस चार का बोला है, प्लस नौ का बोला है, प्लस दस का बोला है और पंद्रह का बोला है। बटे में इनकी संख्या कितनी है, तो देखो एक दो तीन चार पाँच, इनकी संख्या कितनी है पाँच। तो देखो इसको जोड़ेंगे तो सात में चार जोड़ोगे तो ग्यारह, ग्यारह में नौ जोड़ोगे बीस, बीस में दस जोड़ोगे तीस, तीस में पंद्रह जोड़ोगे पैंतालीस। तो सम ऑफ द टर्म्स कितना आ गया पैंतालीस, बटे में नंबर ऑफ द टर्म्स कितना आ गया पाँच, यानी संख्याएं कितनी है पाँच। तो इसको कटाओगे नौ बार में कितने कटेगा, तो इसका जो आंसर आएगा वो option number C is the right answer, यानी इसका जो औसत निकल के आएगा, इसका एवरेज जो निकल के आएगा वो नौ होगा। तो अभी तक हमने आपको ये सिखाया कि औसत कैसे निकालते हैं, यानी एवरेज का फॉर्मूला होता है sum of the terms upon number of the terms, यानी सभी संख्याओं को जोड़ना होता है और उनकी संख्या कितनी है उससे भाग देना होता है, तो औसत निकल के आता है, ठीक है। तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चौथा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये आ गया, देखो तीन छः नौ बारह पंद्रह अठारह इक्कीस का औसत निकालो। तो औसत जो होता है दो तरीके से निकाला जा सकता है, ठीक है। अगर कॉमन डिफरेंस सेम होगा, जैसे ये वाला क्वेश्चन है, देखो इसको समझो ऐसे, इसमें क्या है कि पहले संख्याएं लिख लेता हूं आपको समझाने के लिए। तो सबसे पहले संख्या दी हुई है तीन छः नौ बारह पंद्रह अट्ठारह और इक्कीस, ठीक है। तो पहले संख्या काउंट कर लो कितनी दी हुई है। तो देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात संख्याएं हैं, ठीक है। और संख्या कौन कौन सी है, तो तीन छः नौ बारह पंद्रह अठारह इक्कीस। तो इसमें देखो कि बीच का अंतर समान है क्या, सभी संख्याओं में कॉमन डिफरेंस सेम है, ठीक है। इसके बीच का अंतर देखो तीन का है, छः से नौ के बीच का अंतर देखो तीन का है, नौ से बारह का अंतर देखो तीन का है, बारह से पंद्रह तीन का है, पंद्रह से अठारह तीन का है, अठारह से इक्कीस तीन का है। तो जब अंतर समान हो, जब अंतर समान हो, जब आपको औसत निकालना हो और अंतर समान है तो इस नियम से निकालेंगे जो आगे आपको मैं बताऊंगा। अगर अंतर समान नहीं है तो पीछे वाला मेथड अप्लाई करेंगे जो पुराना तरीका है औसत का योगफल बटे में संख्या। तो अगर ये वाला अगर आप नियम सीख जाएंगे तो बहुत आसान आपका खेल हो जाए, खेल जो है बहुत आसान हो जाएगा। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। देखिए तो सबसे पहले इसको हटा देते हैं और समझते हैं कैसे निकालेंगे। तो इसका फार्मूला क्या होगा, जब सभी संख्याओं का अंतर समान है, ठीक है, सभी संख्याओं में अंतर समान हो तो औसत के लिए कौन सा फार्मूला अप्लाई करेंगे। देखिए तो औसत का फार्मूला ये अप्लाई करेंगे कि भैया एवरेज अगर निकालना है इन सभी संख्याओं को तो कुछ नहीं करना है, ठीक है। अगर एवरेज निकालना है आपको तो फर्स्ट नंबर, प्रथम पद, फर्स्ट नंबर, तो इसमें सबसे पहली संख्या कौन सी है, थ्री, प्लस अंतिम पद, अंतिम पद यानी लास्ट नंबर, लास्ट नंबर कौन सा है इक्कीस, लास्ट नंबर कौन सा है इक्कीस, इन दोनों को जोड़ के दो से भाग दे देंगे, ठीक है। तो इक्कीस में तीन जोड़ोगे तो ये आ जाएगा चौबीस, चौबीस में दो से भागा दोगे तो बारह, तो ये इसका आंसर आ गया बारह। इसका एवरेज कितना आ गया बारह, इसका औसत कितना आ गया बारह, इसका औसत आ गया। उम्मीद है आपको समझ में आता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लगाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो अंतर समान है, कौन कौन सी संख्या है पहले ये देख लो। तो सबसे पहले दस दिया हुआ है, पंद्रह दिया हुआ है, बीस दिया हुआ है, ठीक है, पच्चीस दिया हुआ है, तीस दिया हुआ है, पैंतीस दिया हुआ है, चालीस दिया हुआ है। तो इसमें सबका अंतर देखो, पाँच का अंतर है, पाँच का अंतर है, पाँच का अंतर है, पाँच पाँच का अंतर है। तो डायरेक्ट आप इसका एवरेज निकाल सकते हो। एवरेज का फॉर्मूला हो जाएगा first number plus last number, यानी पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या बटे में दो, यानी पहला आपको लेना और लास्ट वाला लेना है। हाँ, एक चीज याद रखना कि अंतर समान होना चाहिए। अगर अंतर एक भी टर्म्स का समान नहीं है तो फिर आपको वो तरीका लगाना पड़ेगा कि सबको जोड़ के फिर उनकी संख्या से भाग देनी पड़ेगी। तो ये दस में चालीस जोड़ोगे तो पचास आएगा, पचास को दो से भाग दोगे तो पच्चीस आएगा। तो option number D is the right answer. तो आपको समझ में आता होगा। तो इसके दो तरीके हैं। सबसे पहला तरीका कि sum of the terms upon number of the terms, और सेकंड मेथड ये है कि first number plus last number upon two, यानी प्रथम संख्या प्लस अंतिम संख्या बटे में दो। अब देखो इसमें कैसे निकालेंगे कि भैया कह रहा है कि चौदह, सोलह और चौबीस का औसत क्या होगा, तो इसमें अंतर समान नहीं है। देखो इसमें चौदह है, सोलह है और चौबीस है, इसमें अंतर समान नहीं है, तो इसका तरीका लगाएंगे जो फार्मूला होता है। तो क्या फार्मूला होता है औसत का, तो सभी राशियों का योग बटे में राशियों की संख्या, यानी सबको आपको जोड़ना पड़ेगा। तो इसको जोड़ोगे चौदह प्लस सोलह प्लस चौबीस बटे में संख्याएं कितनी है, तो तीन है, एक दो तीन, तो इस तीन से आपको भाग देना पड़ेगा। तो सबको जोड़ेंगे तो देखिए चौदह में जब सोलह जोड़ोगे चौदह में सोलह जोड़ोगे तो तीस आएगा और तीस में चौबीस जोड़ोगे तो चौवन आ जाएगा। कितना आ जाएगा? चौवन बटे में तीन, ठीक है। तो इसको आप कटाएंगे तो ये अठारह बार में कटेगा, तो इसका औसत निकल के आएगा अठारह, यानी एवरेज जो होगा वो अठारह होगा। एवरेज इक्वल्स टू एटीन, यानी option number B is the right answer. उम्मीद है आपको समझ में आता होगा। अगला क्वेश्चन लगाते हैं, बताओ अंतर समान है कि नहीं। दस, बारह, सोलह, बीस, बाईस, तो इसमें भी अंतर समान नहीं है, तो सबको जोड़ के आपको करना पड़ेगा। ट्राई कीजिए। देखिए तो सबसे पहले संख्या निकल लिख लेते हैं कौन कौन सी है। तो एक दस है, बारह है, सोलह है, बीस है और बाईस है। तो सबको जोड़ेंगे, क्या करेंगे, सबको जोड़ेंगे। देखो यहाँ से ध्यान से, तो average equals to sum of the terms, यानी सबको जोड़ेंगे, जितने भी टर्म्स दिए सबको जोड़ेंगे। तो ये दे दिया दस प्लस बारह प्लस सोलह प्लस बीस प्लस बाईस, ठीक है, बटे में नंबर ऑफ द टर्म्स, यानी उनकी संख्या कितनी है। तो देखो संख्या देख लो, एक दो तीन चार पाँच, ये टोटल संख्या कितनी है, पाँच। तो ये पाँच से भागा देंगे, तो इसको जोड़ लो आप। तो देखिए इस दस को इस बीस के साथ जोड़ो तो तीस हो गया, ठीक है। तीस में आप बारह जोड़िए, कितना जोड़िए, बारह, और ये सोलह जोड़ोगे तो अट्ठाईस हो जाएगा। तो तीस में अट्ठाईस जोड़ोगे तो अंठावन हो गया, अंठावन में दो जोड़ोगे, ठीक है, ये बाईस है तो इसमें से दो ले लो तो ये साठ हो गया, और दो इसके साथ बीस जो है और जोड़ दो तो ये अस्सी हो गया। तो इस सभी को जोड़ने पे अस्सी आएगा। अस्सी को पाँच से भागा देंगे, कितने से भागा देंगे, पाँच से, तो ये सोलह बार में कटेगा। कितने बार में कटेगा, तो सोलह बार में। तो ये इसका एवरेज निकल के आ गया, औसत निकल के आ गया सोलह। उम्मीद है आपको समझ में आता होगा। Option number C is the right answer. आठवें क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दस बाईस अट्ठाईस का औसत क्या होगा? तो देखिए औसत का फॉर्मूला होता है योगफल बटे में संख्या, ठीक है, यानी सबको आपको जोड़ना पड़ेगा और फिर उनकी संख्या से भाग देनी पड़ेगी। उम्मीद है आपको समझ में आता होगा। ये बेसिक क्लास है, ठीक है। अगले क्लास में मिलेंगे तो आपको एडवांस लेवल के क्वेश्चंस कराए जाएंगे। तो ये सारे क्वेश्चन जिन विद्यार्थियों, जिन बच्चों को ये समझ में नहीं आता औसत, वो तो कर सकते हैं, और जो बच्चे इसको जानते हैं वो अगले वीडियो में इसका लेवल इंक्रीज करके मिलेंगे। तो चलिए दस बाईस अट्ठाईस का क्या होगा, तो देखो दस प्लस बाईस प्लस अट्ठाईस, ठीक है, बटे में तीन, संख्याएं कितनी है, तीन है। तो देखो दस बाईस में पहले अट्ठाईस जोड़ लो, तो बाईस में अट्ठाईस तो आठ ले लो तो ये हो गया तीस, और बीस और ले लो तो पचास, और दस साठ, पचास दस साठ हो गया, ठीक है। इसको जोड़ने पे कितना आएगा, साठ बटे में तीन, तो इसका औसत जो निकल के आएगा वो सॉरी बीस निकल के आएगा। कितना निकल के आएगा, बीस।
तो ये इसका औसत निकल के आएगा। तो option number A is the right answer, इसका ए जो होगा वो सही उत्तर होगा। आठवें नौवें क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आपसे कह रहा है कि छः सात तीन पाँच चार का औसत क्या होगा। तो सबसे पहले इसको असेंडिंग ऑर्डर में सजा लो। तो ये हो गया तीन चार पाँच छः सात। अब देखोगे तो कॉमन डिफरेंस सेम है, ठीक है, इसमें अंतर सेम है, एक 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 का अंतर आ रहा है। तो आप डायरेक्ट फार्मूला अप्लाई कर सकते हो, आप दोनों तरीके से कर सकते हो, ठीक है। Sum of the terms upon number of the term, सभी संख्याओं को जोड़ के संख्याओं से भाग कर सकते हो, या first number plus last number upon two, पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या बटे में दो, तो तीन धन सात बटे में दो, तो ये आ गया दस बटे में दो बराबर पाँच, इसका सही उत्तर आ गया। Option number D is the right answer. उम्मीद आपको समझ में आता होगा। लास्ट क्वेश्चन लेते हैं, ये भिन्न का है। ये चार भिन्न आपके दिए हुए नौ सही एक बटे पाँच, चार सही दो बटे पाँच, एक सही तीन बटे पाँच और छः सही चार बटे पाँच का औसत पूछ रहा है। तो वही तरीका होगा, सभी संख्याओं का योग बटे में संख्याएं चार हैं तो सभी सबको जोड़ के चार से भाग देंगे। तो जोड़ेंगे कैसे ये देख लो। तो ये नौ है तो इसको आप एक साथ जोड़ लो, नौ चार एक और छः, इसको आप एक जगह जोड़ लें। तो ये देखो नौ चार तेरह एक चौदह और छः बीस हो गया। इन सभी को जोड़ने पे कितना आ गया बीस। अब क्या बच गया, तो एक बटे पाँच धन दो बटे पाँच धन तीन बटे पाँच धन चार बटे पाँच, इसका डिनोमिनेटर सेम है तो डायरेक्ट ऊपर वाला जुड़ जाएगा, तो ये हो जाएगा एक दो तीन तीन छः चार दस बटे में पाँच, कितना हो जाएगा दस बटे में पाँच, तो यानी ये दो हो जाएगा। तो ये पूरा आपका दो हो गया, कितना हो गया दो। तो बीस पहले था और दो अभी हो गया, ये बाईस हो गया, कितना हो गया बाईस, बीस प्लस दो कितना हो गया बाईस, और संख्याएं कितनी है पाँच, इसको जोड़ेंगे ना तो इसको बाईस आएगा, जोड़ने पे कितना आएगा बाईस आएगा, जोड़ के आप देख लीजिएगा बाईस, ठीक है बाईस, और संख्याएं कितनी है चार है, संख्याएं कितनी है चार, बाईस बटे में चार, तो ये आ जाएगा ग्यारह बटे में दो यानी पाँच दशमलव पाँच, कितना आ जाएगा पाँच दशमलव पाँच। Option number A is the right answer, ठीक है। जो बच्चे समझ नहीं पाए कैसे जोड़ेंगे तो उसको देखो फिर से मैं बता दे रहा हूँ कैसे जोड़ेंगे भाई। देखिए सबसे पहले यहाँ पे आप देख लो कि नौ सही एक बटे पाँच है, क्या है नौ सही एक बटे पाँच धन चार सही दो बटे पाँच धन एक सही तीन बटे पाँच धन छः सही चार बटे पाँच। तो आप जो है इसको आप एक साथ जोड़ सकते हैं, ये वाला जो पार्ट है ना ये सबको आप एक साथ जोड़ लें तो नौ और चार, नौ में जब चार जोड़ोगे तो तेरह होगा, तेरह में एक जोड़ोगे तो चौदह होगा और चौदह में छः जोड़ोगे तो कितना होगा बीस। इसको आप मैं अलग नोट कर लेता हूँ, इसको क्या कर लेता हूँ अलग नोट कर लेता हूँ। और ये एक बटे पाँच, दो बटे पाँच, तीन बटे पाँच और चार बटे पाँच को जब जोड़ोगे तो दो आएगा, कितना आएगा दो, तो ये दो के साथ मिलके बाईस हो जाएगा, कितना हो जाएगा बाईस। और संख्याएं कितनी दी हुई है चार, तो इसका औसत कितना निकल के आ जाएगा पाँच दशमलव पाँच। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा, नहीं समझ में आया होगा तो आप कमेंट करिएगा, अगले पार्ट में मैं फिर से इसको समझा दूंगा। ऐसे ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे तो धीरे धीरे आपका बेस बनता जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you.